दोस्तों, अगर आपने अपने सारे पैसे एक हाई एंड PC या फिर लैपटॉप खरीदने में लगा दिया है, जिसके चलते हुआ यह है कि आपके पास अभी करंटली एक ठीक ठाक लैपटॉप या फिर पीसी तो है ही, लेकिन आपके पास एक अच्छा वाला मोबाइल नहीं है। और अच्छा वाला का मतलब मैं बोल रहा हूँ कि six G B RAM, eight G B RAM, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। आप चाहें तो Real Cricket 22 को अपने PC या फिर लैपटॉप पर भी खेल सकते हो, पर क्या ये रिकमेंडेड है और क्या PC में लैग फ्री गेम प्ले हमें देखने को मिल पाता है? तो आइए आज के इस वीडियो पर हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने लैपटॉप के अंदर Real Cricket 22 को इंस्टॉल करोगे। फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि PC के अंदर या फिर लैपटॉप के अंदर गेम प्ले कैसे क्या रहने वाला है। अगर हमें लैग देखने को मिलता है तो हमें किस तरीके से उसे फिक्स करने वाले हैं हम लोग, और अगर लैग देखने को नहीं मिलता है तो वो कौन से लैपटॉप वगैरह पर देखने को ऐसा मिलता है, तो वो सारे चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। तो अगर आपके पास PC या फिर लैपटॉप है तो इस वाले वीडियो को आप आराम से बिंदास पर देख सकते हो। और बाकी अगर आप पहली बार आए हो चैनल पर तो do subscribe now, और अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो आप लाइक भी कर सकते हो वीडियो को। तो एनीवेज अब हम ज़्यादा टाइम वेस्ट यहाँ पर नहीं करते हैं, तो फिर चलो दोस्तों बिना किसी वक्त गवाए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले ध्यान रखें, अगर आपके पास मिनिमम सिक्स से एट जी बी रैम है तभी जाके आप इसको ट्राई करें, वरना आपका गेम तो नहीं चल सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि आपका इंटरनेट भी वेस्ट हो जाए। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना। और बाकी आपको सबसे पहले ब्लू स्टैक्स एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, जिसके लिए आपको इस वाले वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर से ही आपको डाउनलोड करना होगा बेसिकली, और यहाँ पर से आपको नोगेट नहीं बल्कि पाई बेटा वर्जन को डाउनलोड करना होगा। और अगर आप नोगेट से ही ट्राई करोगे तो आपका बिल्कुल भी काम नहीं कर सकता है और शायद आपको कोई एरर भी देखने को मिल सकता है। मेरा तो ऐसा हुआ कि Real Cricket 22 को मैंने डाउनलोड तो कर लिया, पर जब मैंने ओपन करा तो ब्लैक स्क्रीन हो गया और गेम ही ओपन नहीं हुआ। तो इसलिए आपको पाई बेटा वर्जन को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो डाउनलोड करने के बाद आपको उसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, और जब इंस्टॉल हो जाए तो आपको ब्लू स्टैक्स को ओपन करना होगा, और उसको ओपन करने के बाद आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना होगा, और साइन इन पूछेगा तो साइन इन कर देना। और साइन इन खत्म होने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है Real Cricket 22, आपको लिख के यहाँ पर सर्च करना है। और उसके बाद आराम से जैसा आप फ़ोन पर करते हो ठीक उसी तरीके से ही आपको मतलब कि सिंपली आपको इंस्टॉल कर देना है। और इंस्टॉल के बाद क्या होता है, गेम ओपन होता है और उसके बाद गेम के अंदर आपको कुछ परमिशंस वगैरह पूछा जाता है, तो वो सब आपको एग्री कर देना है। उसके बाद आपको साइन इन कर देना होता है। तो इन्हीं सारे इजी स्टेप्स को फॉलो करके आप अपने PC या फिर लैपटॉप पर इजीली Real Cricket 22 को इंस्टॉल करके प्ले कर सकते हो। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि क्या गेम प्लेबल है या फिर आपको लैग देखने को मिलता है। तो अगर मैं अपना गेमिंग एक्सपीरियंस बताऊं तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको अपने गेम के अंदर काफ़ी सारे लैग्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, चाहे आपके पास हाई एंड PC हो या फिर लो एंड PC हो। मैं तो इसको R T X thirty fifty T I पर रन करा, पर स्टिल मुझे थोड़ा बहुत लैग देखने को मिला। तो इसके लिए मुझे मतलब कि आपको करना क्या होगा, तो बेसिकली आपको अपने सारे सेटिंग्स को मैक्स पर रख देना होगा।
एफपीएस मीटर को अनलॉक करके आपको तकरीबन 120 से 140 तक रख देना होगा और ग्राफिक्स आप 1080 या फिर 720 पिक्सल पर भी सिलेक्ट कर सकते हो और गेम के अंदर इसको आप हाई पर चला के देखना और अगर लैग नहीं हुआ तो बहुत सही चीज़ है, आप कंटिन्यू कर सकते हो। और अगर नहीं और मतलब कि अगर लैग हुआ तो आप मीडियम पर सेट करना अपने गेम को और उसके बाद आप आराम से जो आपका गेम है वो ईजिली रन हो जाएगा। बाकी ध्यान रखना इसको चार जी बी लैपटॉप्स पर ट्राई मत कर लेना, वरना गेम तो रन नहीं होगा और ऊपर से आपका डाटा भी ख़राब होगा, क्योंकि स्टार्टिंग में ही मैंने बोल दिया था कि आपके पास हाई एंड थोड़ा बहुत PC या फिर लैपटॉप है, at least minimum six G B RAM तो होना चाहिए ना, तभी जा करके थोड़ा मतलब कि ट्राई करना यार, वरना नहीं होगा तो मतलब कि बुरा चीज़ हो जाएगा। पर हाँ, अगर आपके पास वाईफाई वगैरह है और आपके पास चार जी बी लैपटॉप भी है फिर भी आप ट्राई कर सकते हो, और वरना आप अगर चाहें तो जियो रिचार्ज करके भी कर सकते हो, आपकी मर्जी। पर मैंने आपको सारा प्रोसेस बता दिया और आगे मैं आपको Real Cricket 22 को PC में किस तरीके से खेलना होता है वो सारे कंट्रोल्स के बारे में भी आपको बताने वाला हूँ अच्छे तरीके से डिटेलली। तो वो वाला वीडियो अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो। और फिलहाल इस वाले वीडियो को एंड करते हैं और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वाले कमाल के वीडियो पर। तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो पर, तब तक के लिए गुड बाय।